तो मुसलमानों के लिए मक्का की बहुत ज़्यादा अहमियत होती है और देखा जाए तो हर मुसलमान अपनी ज़िंदगी में एक न एक बार तो हज करना ज़रूरी चाहता है कि भाई किसी तरह से बस मैं एक बार हज कर लूँ। लेकिन ये इतना आसान भी नहीं है, क्योंकि देखा जाए तो मक्का जो है वो एक छोटी सी जगह है, लेकिन दुनिया भर के 1.8 बिलियन मुस्लिम के आस्था का केंद्र है। लेकिन इतना सारे लोगों को तो वो कैटर कर नहीं सकता है। तो सऊदी अरब यहाँ पर हर देश को उसकी मुस्लिम पॉपुलेशन के हिसाब से हज करने का कोटा देता है और इसी तरह से भारत को भी उसमें कोटा मिलता है। लेकिन इस कोटे में कुछ सीटें ऐसी होती है जो वीआईपी कैटेगरी की होती है। लेकिन अब केंद्र सरकार ने वीआईपी कैटेगरी की जितनी भी सीटें होती हैं ना, ये 500 सीट के लगभग है, उसको ख़त्म कर दिया, यानी कि कोई भी अब वीआईपी सीट नहीं होगी। और ये देखा जा रहा है कि भाई सरकार जो वीआईपी कल्चर है उसको ख़त्म करने के लिए बहुत ज़्यादा प्रतिबद्ध है। तो आज इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ बात करते हैं कि ये क्या है और ये वीआईपी सीटें क्या होती हैं और भारत को कितना हज का कोटा मिलता है। आज इसके बारे में पूरी डिटेल के साथ बात करें, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, आप रिग्रेट नहीं करोगे। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो एबीपी लाइव का आर्टिकल है ये, Hajj 2023 centre abolishes VIP quota for Hajj travel, यानी कि केंद्र सरकार ने यहाँ पर जो वीआईपी कोटा होता था हज ट्रैवल के लिए वो ख़त्म कर दिया है। 11 जनवरी का आर्टिकल है ये। तो देखिए वेडनेसडे यानी कि बुधवार 11 जनवरी के दिन केंद्र सरकार की अल्पसंख्यक मंत्रालय ने यहाँ पर कहा है कि जो हज कोटा भारतीय लोगों को मिलता है उसके अंदर का एक और VIP Hajj Quota होता है उसे ख़त्म कर दिया गया, यानी कि अब हज में कोई वीआईपी कोटा नहीं होगा और जिसे भी हज पर जाना होगा उसे नॉर्मल तरीके से ही जाना होगा। और यहाँ पर ये जो बात बोली गई है वो माइनॉरिटी मिनिस्टर स्मृति ईरानी ने बोली है। और इतना ही नहीं, यहाँ पर स्मृति ईरानी विपक्ष पर हमलावर हो गई है और बोली है कि जो वीआईपी कोटा हज में शुरू किया गया था वो कांग्रेस सरकार ने शुरू किया था और अब मोदी सरकार इस वीआईपी कल्चर को ख़त्म कर रही है। तो ये बात बोली है स्मृति ईरानी जी ने। और इसके अलावा अब 2023 में नई हज पॉलिसी भी आएगी जिसके बारे में जल्द सूचना भी दे दी जाएगी, अभी आई नहीं है। लेकिन अब सवाल ये आता है कि ये हज क्या है और इसमें कोटा कैसे निर्धारित होता है और इस कोटे को किस तरह डिवाइड किया जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि हज क्या है। तो देखिए हज मुस्लिमों की एक धार्मिक यात्रा होती है जो सऊदी अरब के मक्का शहर में होती है। और ये जो आप ब्लैक स्क्वायर शेप में स्ट्रक्चर देख रहे हो इसे काबा कहते हैं और मुस्लिम यहीं पर ही आते हैं और अपना हज करने के लिए। वैसे मैं आपको बता दूं कि मुस्लिमों के लिए हज करना एक ज़रूरी प्रैक्टिस है और हर मुस्लिम मर्द और औरत को अपनी ज़िंदगी में कम से कम एक बार तो हज करना ज़रूरी है ही। लेकिन जो लोग गरीब हैं या फिर फिजिकली चैलेंज हैं उनके लिए अनिवार्य नहीं है, यानी हज सिर्फ उन लोगों के लिए ही अनिवार्य है जो फाइनेंशियली कैपेबल हो और किसी भी तरह की कोई उसमें फिजिकल या मेंटल प्रॉब्लम ना हो। लेकिन हज हमेशा ही चलता नहीं रहता है, बल्कि इसे साल में सिर्फ कुछ ही समय के अंदर किया जा सकता है और वो है इस्लामिक कैलेंडर का आखिरी महीना धू अल हिज्जा, यानी कि एक साल में सिर्फ धू अल हिज्जा महीने में ही हज किया जा सकता है। और हज को पूरा करने के लिए पाँच या छः दिन लगते हैं और छः दिन में ये पूरा कंप्लीट हो जाता है।
लेकिन जब दुनिया भर से लाखों की संख्या में मुस्लिम लोग हज करने के लिए सऊदी अरब के मक्का शहर जाते हैं ना, तो इतने ज़्यादा लोगों को कैटर करना, उनके रहने का इंतज़ाम करना, उनके खाने पीने का व्यवस्था करना और इनके आने जाने का इंतज़ाम करना, ये सऊदी अरब के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है और काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम भी आती है। तो सभी हज यात्रियों को बेहतर सहूलत देने के लिए सऊदी अरब हर देश की मुस्लिम आबादी के हिसाब से ही एक देश को एक कोटा देती है कि आपके देश से हम इतने ही मुस्लिम लेंगे, यानी कि हर देश में जितने मुस्लिम रहते हैं उसके हिसाब से ही ये कोटा तय होता है। मान लीजिए कि मिस्र में 10 करोड़ मुस्लिम रहते हैं, लेकिन भारत में मुस्लिमों की आबादी 20 करोड़ है, तो भारत की मुस्लिम आबादी ज़्यादा होने से भारत को हज का ज़्यादा कोटा मिलेगा। तो इस हिसाब से यहाँ पर तय होता है ये। हालांकि देखा जाए तो हज कोटा हर देश में रहने वाले मुस्लिमों की आबादी को देखकर ही मिलता है, लेकिन कभी-कभी ये डिप्लोमेसी का इशू भी बन जाता है और हर देश सऊदी अरब को लॉबी करने लग जाता है कि भाई हमारा हज का कोटा बढ़ा दो, और बहुत से देश हज कोटा बढ़ाने में कामयाब भी हो जाते हैं और भारत भी कई बार हज कोटा बढ़ाने में कामयाब हो चुका है। हालांकि देखा जाए तो पिछले 3 सालों से कोविड के चलते ये सब सस्पेंडेड था, लेकिन इस साल के हज पर कोविड का कोई भी प्रभाव नहीं रहा है, तो इस साल फुल स्केल पर ही हज होगा। जो पहले होता था ना कोविड से पहले, उसी हिसाब से इस साल भी हज होगा। और भारत ने लॉबी करके फ़ायदा भी उठाया है भाई। और 9 जनवरी को ही सऊदी अरब के जेद्दा में स्थित इंडियन कॉन्सुलेट ने सऊदी अरब के साथ एक बायलैटरल एग्रीमेंट किया है और इस एग्रीमेंट के हिसाब से भारत को 1,75,025 लोगों का कोटा मिला है कि भाई भारत से 2023 में हज करने के लिए अब 1,75,025 लोग आ सकते हैं, जो इतिहास में सबसे ज़्यादा है। यानी कि भारत अपनी डिप्लोमेसी के ज़रिए अपना हज का कोटा लगातार बढ़ाता जा रहा है। और जब ये कोटा भारत में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है तो वो अलग-अलग जगह पर डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, जिसमें HCOI यानी कि हज कमेटी ऑफ इंडिया को टोटल हज कोटे में से 70% की सीटें मिलती हैं, जिसमें हज का पूरा खर्चा फिक्स रहता है। लेकिन टोटल हज कोटे का 30% प्राइवेट कंपनियों को दे दिया जाता है, जिससे वो प्राइवेट कंपनियां अपने खर्च के हिसाब से लोगों को हज करने के पैसे चार्ज करती है अपने हिसाब से। और इसमें भी हर राज्यों को उनकी मुस्लिम जनसंख्या के आधार पर हज का कोटा दिया जाता है कि भाई इस राज्य से इतने तो इस राज्य से उतने, क्योंकि उसमें इतनी जनसंख्या मुस्लिमों की है। लेकिन इस पूरे हज कोटे में से 500 सीटें भारत सरकार अपने पास रखती है। ये वीआईपी सीटें कहलाई जाती है जो 500 सीटें होती हैं। और ये जो 500 सीटें वीआईपी सीटें हैं ना, इसको हज डिस्क्रिशनरी कोटा कहते हैं। और इन 500 सीटों में से भी हज कमेटी के पास 200 सीटें होती हैं, जिसे हज कमेटी वाले खुद इस्तेमाल करते हैं या फिर वो बेच देते हैं, जो भी होता है। तो 500 में से 200 तो हज कमेटी की सीट हो गई, बाकी की बची 300 सीटों में से 100 राष्ट्रपति के पास रहती है, 75 पीएम के पास रहती है, 75 वाइस प्रेसिडेंट के पास रहती है, तो 50 मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स के पास रहती हैं। तो इस तरह से इन 500 वीआईपी सीटों का ब्रेकअप किया जाता है, जो अक्सर सरकारी अधिकारी अपनी हज यात्रा के लिए इस्तेमाल करते हैं और उन्हें किसी लक्की ड्रॉ प्रोसेस से भी नहीं गुजरना पड़ता है, क्योंकि ये वीआईपी सीटें हैं, इनमें पैसा भी ज़्यादा दिया जाता है। लेकिन अब इसे ख़त्म कर दिया गया है केंद्र सरकार ने, और सरकार ने कहा है कि भाई हम वीआईपी कल्चर ख़त्म करना चाहते हैं, जो अच्छी बात है। लेकिन सरकार को उन मंदिरों पर भी ध्यान देना चाहिए जहाँ पर लोग वीआईपी लाइन में पैसा देकर लग जाते हैं, जिससे वो जल्दी दर्शन कर लेते हैं भगवान के अपने। तो सरकार अगर ये भी ख़त्म करे तो फिर और ज़्यादा अच्छी बात होगी।
लेकिन ऐसा नहीं है कि हज में VIP कोटा का मामला पहली बार सामने आया, बल्कि इससे पहले भी ये मामला सुर्खियों में आया था। मामला 2011 का है। तब खुद सुप्रीम कोर्ट ने हज में जो VIP कोटे का जो कल्चर है, उस वीआईपी कल्चर को एक ख़राब रिलीजियस प्रैक्टिस बताया था। और उस समय तो 5000 का VIP कोटा होता था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसे 5000 से घटाकर 500 कर दिया, यानी कि इसमें 90 परसेंट की डिक्रीमेंट हो गया, जिसमें 300 तो सरकार के पास था, 200 हज कमेटी के पास था। और सुप्रीम कोर्ट के इसी जजमेंट में ही हज पर दी जाने वाली सब्सिडी को भी अगले 10 सालों में ख़त्म करने पर भी कहा था कि जो सरकार ने पूरी तरह से ख़त्म भी कर दिया है। आप देख सकते हैं कि अब हज पर किसी भी तरह की कोई भी सब्सिडी नहीं दी जाती है। तो इस तरह से हज का जो VIP कोटा था अब वो पूरी तरह से ख़त्म हो गया है।
आप मेरे Instagram पर भी जुड़ सकते हो। आप सिंपली जाइए Instagram में और सर्च कीजिए I underscore Imran Siddiqui और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ पर भी सेम ही यूज़र नेम है I underscore Imran Siddiqui. तो दीजिए मुझे इजाज़त, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching, I really appreciate your precious time. God bless you all. Now signing off.